और वही नौईटा में फर्जी अधार कार्ड और पैन कार्ड बनाकर बैंक और फाइनेंस कमपनियों से करोडो रुपए ठगने वाले गिरों का खुलासा हुआ है जहां इस पूरे मामले में पुलिस ने दो सदस्यों को गिरफतार किया है जबके 5 सदसे अभी भी फरार बताय जा रही है महीं गिरफतार किये गए सभी आरोपियों से पुलिस ने 40 फर्जी आधार कार्ड, 26 फर्जी पैन कार्ड और 16 फर्जी वोटर आईटी कार्ड और 22 चेक बुग परामत की है और वहीं बहुजन समाज पार्टी के अध्यक शुमायावती ने पूर्व क्याबिनेट मंत्रियों और गोरकपूर के एक बड़े राचुनितेक ब्राह्मन परिवार के सदस्यों को अपनी पार्टी से बरखास्त कर दिया है कुछ दिनों से इस बात की चर्चा जोरो पर थी कि हरी शंकर तिवारी परिवार की समाजवादी पार्टी से नजदीक्या बढ़ रही है और जल्द ही बस्पा विधायक विने शंकर तिवारी सपा में शामिल होने जा सकते हैं लेकिन देर रात बस्पा अध्यक्ष मायावती ने इस आश्य का आदेश जारी कर दिया है बहुचन समाजवादी पार्टी ने गोरकपुर जिले की चिल्लुपूर सीट से विधायक विने शंकर तिवारी उनके बड़े भाई और पूर्व सांसाद कुशल तिवारी और उनके रुष्तिदार गणेश शंकर पांजे को पार्टी विरोधी गतिविधियों और शासन हीनुता के आरोप में पार्ट से नस्काशुत किया है